Zrumbesh.
ये Radio Zrumbesh Urdu की आवाज़ है। आज 19 अगस्त बुध का दिन और साल 2020 है और आपका मेज़बान मेरा Baloch आपकी खिदमत में हाजिर है। पंजगुर और आवारान के मुख्तलिफ इलाकों में काबिज पाकिस्तानी फोर्सेस का ऑपरेशन जारी है, जिसमें दर्जनों घरों को जलाया गया, जबकि गिचक से ग्यारह खवातीन और बच्चों को लापता किया गया है। हयात Baloch के कत्ल के खिलाफ एहतजाजों का सिलसिला जारी है। तफसीली रिपोर्ट खबरों में शामिल है। छब्बीस अगस्त को नवाब अकबर खान बुगटी के यौम शहादत पर बी आर पी ने पहिया जाम हड़ताल का ऐलान किया है। पंजगुर में मंशियात के खिलाफ एहतजाजी रैली निकाली गई, जिसमें आवाम ने बड़ी तादाद में शिरकत की। अफगानिस्तान में झड़प और रॉकेट हमलों में तीन जंगजू हलाक और एक दर्जन से जायद अफराद जख्मी हुए हैं। भारत में कोरोना वायरस से हलाकतों की तादाद पचास हजार से ज्यादा हो गई है। फिलिपाइन में ज़िलज़िला आने से एक शख्स हलाक और कई जख्मी हो गए हैं। ये थी चंद अहम खबरों की सुर्खियां। आज की न्यूज़ बुलेटिन में शामिल Balochistan से मुतल्लिक खबरें सारिन Baloch पेश करेंगी।
पंजगुर के इलाके गिचक और गिरदनवा में गुज़िश्ता एक हफ्ते से काबिज़ पाकिस्तानी फोर्सेज और उनकी डेथ स्क्वाड्स की तरफ से शुरू किया गया ऑपरेशन ताहाल जारी है, जिसमें ज़मीनी फोर्सेज समेत गनशिप हेलीकॉप्टर हिस्सा ले रही हैं। इत्तलात के मुताबिक गिचक, चिब जांतक, लोहड़ी, पिनकलांच, गेडो, गोनी, गोरकी समेत दीगर पहाड़ी इलाकों में ऑपरेशन की जा रही है। इस दौरान काबिज़ पाकिस्तानी फोर्सेज के गनशिप हेलीकॉप्टर मुख्तलिफ इलाकों में शेलिंग करते हुए देखे गए हैं, जबकि चिब जॉनतक में काबिज फोर्सेज ने आर्जी कैंप भी कायम कर दिए हैं। गिच के मज़कूरा इलाकों में डेढ़ सौ से जायद घरों को नजर आतिश करने के बाद तमाम रिहायशियों को यरगमाल बनाकर परपोकी आर्मी कैंप में लाकर तशद्दुद का निशाना बनाया है, जिनमें खवातीन और बच्चों की बड़ी तादाद शामिल है। तशद्दुद के बाद तमाम यरगमाल अफराद को कोहन आर्मी कैंप मुंतकिल कर दिया है। दूसरी तरफ काबिज फोर्सेज ने फौजी ऑपरेशन को मजीद वसअत देकर वाशुक के इलाके रागे के शुमाल मशरिकी इलाकों शिंगर, मुलादुनी, पीजग और गिजले तक फैलाया है। इस दौरान मुतअद्दिद घरों को नजर आतिश किए जाने और कई अफराद को हिरासत में लेने के इत्तलात मौसूल हो रही हैं, जिनकी तफसील आना बाकी है।
ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक गिच के इलाके पेन क्लांच को काबिज़ पाकिस्तानी फ़ौज ने नज़र आतिश करके छः ख़वातीन को उनके बच्चों समेत हिरासत में लेकर लापता कर दिया है। हिरासत बाद लापता होने वालों की शनाख्त ज़रबीबी बिनती दूरी, दुर्री ज़ौजा साबिर, गंज खातून ज़ौजा अल्लादाद, रजिया बिनते अता मोहम्मद, शबाना बिनते दुर्री, तमुल उम्र सात साल, नूर ज़ेब उम्र तीन साल, सद्दाम उम्र दस साल, लियाकत उम्र आठ साल और खुदा बख्श उम्र पाँच साल के नामों से हुई है। तुरबत में काबिज़ पाकिस्तानी फ़ौज के हाथों हयात Baloch नामी तालिब इल्म की सफ़ाकाना कत्ल के ख़िलाफ़ Balochistan में एहतजाजों का सिलसिला जारी है। Balochistan में तलबा सियासी जमायतों और सिविल सोसाइटीज़ की तरफ से हयात Baloch की याद में खामोश रैलियाँ निकाल कर शमे भी रोशन किए जा रहे हैं, जबकि हयात Baloch के कत्ल के ख़िलाफ़ मज़ीद एहतजाजों का ऐलान भी किया गया है। इस हवाले से एक तफसीली रिपोर्ट हमारे साथी दोस्तिन मुराद Baloch पेश कर रहे हैं, आइए सुनते हैं।
केच में काबिज़ पाकिस्तानी फोर्सेस के हाथों सफ़ाकाना तौर पर कत्ल होने वाले Baloch तालिब इल्म हयात Baloch की कत्ल के ख़िलाफ़ एहतजाज का सिलसिला जारी है। इसी सिलसिले में सत्रह अगस्त को सिंध के शहर हैदराबाद में एहतजाजी मुजाहिरा किया गया, जिसमें मुजाहिरीन ने शदीद नारेबाजी की और हयात Baloch के लिए इंसाफ का मुतालबा किया। इसी तरह कल क्वेटा, खुजदार और पसनी में हयात Baloch की कत्ल के ख़िलाफ़ खामोश एहतजाजी रैलियाँ निकाली गई और हयात Baloch की याद में शम्में रोशन की गई और तस्वीरों पर फूल निछावर किए गए। तीनों रैलियों में तलबा और सिविल सोसाइटी के अरकान ने बड़ी तादाद में शिरकत की और हयात Baloch की कत्ल के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरों का ऐलान भी किया गया है। इसी सिलसिले में आज खारान में सिविल सोसाइटी की तरफ से हयात Baloch की याद में शम्मे रोशन किए जाएंगे, जबकि Zrumbesh यकजहती कमेटी मस्तूंग की तरफ से बाईस अगस्त को मस्तूंग में एहतजाजी मुजाहिरा किया जाएगा। हयात Baloch की कत्ल पर Baloch लिबरेशन आर्मी के सरबरा बशीर ज़ेब Baloch ने अपने एक ट्वीट में कहा है कि जिन अलमनाकियों से आज Baloch माएँ गुजर रही है, ये कभी बेसमर नहीं होंगे और Baloch शुहदा का बहता लहू कभी ज़ाय नहीं होगा और उनकी कुर्बानियाँ रहती तारीख तक याद रखी जाएंगी। उन्होंने मजीद कहा कि हमें जज्बाती कहा जा सकता है, लेकिन हम बुज़दिलों की तरह खामोश नहीं बैठ सकते। Baloch रिपब्लिकन पार्टी के सरबरा बरामदग बुगटी ने हयात Baloch से मुतल्लिक एक ट्वीट में कहा है कि इस रियासत में इंसाफ नहीं है, पाकिस्तानी फ़ौज जब चाहे जिसको भी चाहे मार देती है, इसकी कोई तफ्तीश नहीं होती, लेकिन जब ऐसे वाक़यात पर कोई सवाल उठाए तो उसके लिए सज़ा यकीनी है।
Baloch कौम परस्त रहनुमा मेहरान मरी ने Twitter पर काबिज पाकिस्तानी फ़ौज के हाथों हयात Baloch के कत्ल पर उनके ख़ानदान से इजहार ताज़ियत करते हुए लिखा कि हयात Baloch को शहीद करने वाले बेरहम कब्ज़गीर सुन लो, तुम्हारे इस वहशत और बदउनवानियों ने हमें तुम्हारे सत्तर साल Baloch नस्ल कुशी को शिकस्त देने की एक और वजह अता की है। National पार्टी के रहनुमा और सेनेटर ताहिर बिजिंजव ने वज़ीर आज़म Pakistan और चेयरमैन सेनेट Pakistan से अपील की है कि वो हयात Baloch के ख़ानदान को इंसाफ की फराहमी के लिए किरदार अदा करें। Pakistan के सेनेट में खिताब करते हुए ताहिर बिजिंजव का कहना था कि Balochistan को Pakistan की तरक्की का जामिन गर्दानने वाले Baloch तालिब इल्म के नाहक कत्ल पर खामोश हैं। उन्होंने कहा कि हादसाती तौर पर एक गोली चल सकती है, लेकिन हाथ पाँव बंदे हयात पर आठ गोलियां बरसाई गई हैं। पश्तून तहफ़्फ़ुज़ Movement के रहनुमा और Pakistan कौमी असम्बली के रुकन मोहसिन दावड़ ने हयात Baloch के कत्ल पर रद्द-अमल देते हुए कहा है कि हयात Baloch का कत्ल रियासती जबर की मिसाल है। उन्होंने कहा कि अगर वाकई में रियासत बलोचों के दिल और दिमाग जीतना चाहती है तो उन्हें तालीम याफ्ता Baloch नौजवानों को तरजीह देनी होगी, लेकिन इसके बरअक्स रियासत ने हयात को कत्ल करके इस बात का सबूत दिया है कि हमारी रियासत ने उन्नीस सौ इकहत्तर से कुछ नहीं सीखा।
Balochistan लिबरेशन फ्रंट के तर्जुमान मेजर गुहराम Baloch ने वादी मशके के इलाके गोरजिक में काबिज़ पाकिस्तानी फ़ौज के कैंप पर हमले की जिम्मेदारी कबूल करते हुए कहा है कि 11 अगस्त को बी एल एफ के सरमचारों ने मशके गोरजिक में फौजी कैंप पर रॉकेटों और खुदकार हथियारों से हमला किया, जिसमें काबिज़ फ़ौज को भारी नुकसान उठाना पड़ा, जबकि हमले के बाद काबिज़ फ़ौज ने जंगी हेलीकॉप्टरों के आसपास के इलाकों में सर्च ऑपरेशन की। पंजगुर से ताल्लुक़ रखने वाले समाजी कारकुन फ़ातिमा Baloch ने कराची प्रेस क्लब के सामने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा है, ईद से एक रोज़ कबल पंजाब के शहर राजनपुर के करीब सी टी डी ने पांच अफराद को कत्ल करके उन्हें मुसल्लह मुज़ाहमत कार करार देकर एक Baloch मुसल्लह तंजीम के रुकन के तौर पर ज़ाहिर किया, जो सरासर झूठ और मनगढ़ंत है, क्योंकि मज़कूरा तमाम अफराद पहले से ही मुख्तलिफ अस्करी इदारों के ज़ेर हिरासत थे, जिन्हें मुख्तलिफ शहरों से जबरी तौर पर लापता किया गया था। फ़ातिमा Baloch के मुताबिक राजनपुर में कत्ल किए गए अफराद में दोस्त मोहम्मद बुगटी को दिसंबर साल 2019 में कराची, गुलाम हुसैन बुगटी को फरवरी साल 2020 में कंधकोट, मास्टर अली बुगटी को 6 नवंबर साल 2019 को राजनपुर और रमज़ान बुगटी को गुज़िश्ता साल जुलाई में डेरा बुगटी के इलाके पट फीडर से एफ सी और खुफिया इदारों के एहलकारों ने उनके घर पर छापा मारकर हिरासत में लिया था।
फ़ातिमा Baloch ने हुकूमत Punjab, human rights commission of Pakistan और अदालत उज़्मा से अपील की है कि वो इस वाक़े का नोटिस लेकर एक जुडिशल कमीशन बनाए जो राजनपुर वाक़े की शफाफ तहकीकात करे, क्योंकि इस तरह के इंसानी हुकूक की संगीन पामालियों से मुल्क में नफ़रतें बढ़ेगी, जिससे नुकसान मुल्क का होगा। Baloch रिपब्लिकन पार्टी के मरकजी तर्जुमान शेर मोहम्मद बुगटी ने कहा है कि 26 अगस्त को डाडाए कौम शहीद नवाब अकबर खान बुगटी की चौदहवीं यौम शहादत के मौके पर Balochistan भर में शटर डाउन और पहिया जाम हड़ताल की जाएगी। शेर मोहम्मद बुगटी ने Balochistan के तमाम ट्रांसपोर्टर्स, ताजर बरादरी, सियासी और समाजी हलकों से अपील की है कि शहीद आजम की बरसी की मुनासबत से होने वाले हड़ताल को कामयाब बनाएँ। उन्होंने मजीद कहा है कि शहीद नवाब अकबर खान की बरसी की मुनासबत से Balochistan और बैरून ममालिक ताज़ियती रेफरेंसेस और सेमिनार भी मुनक़िद किए जाएँगे। सिंध सबा नामी समाजी तंजीम ने Baloch और सिंधी लापता अफराद की बाजियाबी के लिए 21 अगस्त को कराची प्रेस क्लब के सामने भूख हड़ताली कैंप लगाने का ऐलान करते हुए कहा है कि पाकिस्तानी फोर्सेस के हाथों लापता Baloch और सिंधी अफराद की बाजियाबी के लिए कराची प्रेस क्लब के सामने भूख हड़ताली कैंप लगाया जाएगा, जिसके बाद मुख्तलिफ शहरों में मिसिंग पर्सन्स के बाजियाबी के लिए मुजाहरे भी किए जाएँगे। अल्केमिस्ट और इलेवन मिनट्स समेत मुतअद्दिद शोहरा आफाक नावल लिखने वाले ब्राज़ीलियन निजाद स्विस नावल निगार पाउलो कोएलो ने Balochistan किताबें भेजने की अपील की है। पाउलो कोएलो ने सत्रह अगस्त को अपनी एक ट्वीट में पाकिस्तानी website की खबर शेयर करते हुए दुनिया भर के लोगों से अपील की है कि वो Balochistan किताबें भेजें। पाउलो कोएलो ने अपनी मुख्तसर ट्वीट में लिखा था कि Balochistan किताबें भेजें, वो लाइब्रेरियाँ बना रहे हैं। किला अब्दुल्ला के इलाके चमन जंगल बाग के करीब किली हाजी सलाहुद्दीन में मुसल्लह अफराद ने फायरिंग करके कबायली रहनुमा और मुमताज़ ट्रांसपोर्टर हाजी गुलजरीन के भाई अमीनुल्लाह उर्फ लवंग खान को हलाक कर दिया है। कत्ल के मुहर्रिकात सामने नहीं आ सके हैं। पंजगुर में तस्प सिविल सोसाइटी और डीओसी के ज़ेर एहतमाम मंशियात के ख़ात्मे के ख़िलाफ़ एक एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली इंटर कॉलेज तस्प से निकलकर मरकज़ी शाहराहों से होता हुआ तस्प के मेन चौक पर पहुँचा, जहाँ शुरका ने नारेबाजी की। मुजाहिरीन ने हाथों में बैनर्स और प्ले कार्ड उठा रखे, जिन पर मंशियात के खिलाफ नारे दर्ज थे। एहतजाजी मुजाहरे से मुकर्ररीन ने खिताब करते हुए कहा कि मंशियात ने पंजगुर के नौजवानों और पंजगुर को आग की तरह लपेट लिया है, जबकि चंद मफाद परस्त लोग अपनी दो टकों की खातिर नई नस्ल को तबाह कर रहे हैं, जिन्हें रियासत और दूसरे इदारों की मुकम्मल सरपरस्ती हासिल है, जिसकी वाज़ेह सबूत ये है कि पंजगुर में इक्कीस से जायद मंशियात के अड्डे रियासती इदारों की सरपरस्ती में चल रहे हैं। मुकर्ररीन ने मजीद कहा कि नशा एक खामोश कातिल है, जिसके खात्मे के लिए सियासी मफादात को एक तरफ रख कर यकजा होकर आगाही मुहिम चलाने की ज़रूरत है। Balochistan में कोरोना वायरस के मजीद 26 केस रिपोर्ट हुए हैं, जिसके बाद अब तक मुतासरा अफराद की तादाद बारह हज़ार तीन सौ इक्कीस हो गई है, जबकि Balochistan भर में मजमूई तौर पर सेहतयाब होने वालों की तादाद ग्यारह हज़ार एक सौ तिरपन है। Balochistan हुकूमत के कठपुतली तर्जुमान लियाकत शाहवानी ने कोरोना वायरस के बढ़ते हुए केसेस पर तशवीश का इजहार करते हुए कहा है कि कोरोना वायरस में कमी हुई थी, ताहम ख़त्म नहीं हुआ है, इसलिए अगर एस ओ पीज़ को फॉलो नहीं किया गया तो केसेस में इजाफा हो सकता है। उनका कहना था कि 12 अगस्त के बाद कोरोना वायरस के केसेस में इजाफा हुआ है और माहिरीन ने अपने खदशात जाहिर किए हैं कि Balochistan में कोरोना वायरस की केसेस में दोबारा इजाफा हो सकता है। इसके अलावा तमाम सरकारी दफातर में मास्क के बगैर दाखिले पर दोबारा पाबंदी आयद की गई है। क्वेटा में फातिमा जिन्ना अस्पताल में कांगो के शुबे में दाखिल एक मरीज में कांगो वायरस की तस्दीक हो गई है, जिसे अस्पताल में दाखिल कर दिया गया है। ताहम मरीज की हालत खतरे से बाहर है। अस्पताल इंतजामिया के मुताबिक गुज़िश्ता दो हफ्तों के दौरान कांगो वायरस के चौदह मुश्तबा अफराद को अस्पताल में लाया गया, जिनमें छह में वायरस की तस्दीक हुई, जबकि पाँच को सेहतयाबी के बाद अस्पताल से डिस्चार्ज किया गया, जबकि वायरस से मुतासरा एक खातून जान की बाजी हार गई।
ये थी सारिन Baloch. अब इलाके और आलमी खबरें सुनते हैं खलील वाडिला से।
अफगानिस्तान में अफगान सिक्योरिटी फोर्सेज और तालिबान के दरमियान एक झड़प के नतीजे में तीन जंगजू हलाक और मुत्तहद जख्मी हो गए हैं। झड़प सूबा परवान में पेश आया। दूसरी तरफ काबुल के डिप्लोमेटिक एरिया के करीब यक्के बाद दीगरे मुत्तहद रॉकेट्स आ गिरे हैं, जिसके बाद गैर मुल्की सिफारतकारों को महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिया गया है। अफगान वजारत दिफा के तर्जमान ने हसास इलाके में रॉकेटों के गिरने की तस्दीक करते हुए कहा है कि दो गाड़ियों से डिप्लोमेटिक एरिया की तरफ मुत्तहद रॉकेट्स फायर हुए हैं। रॉकेट हमलों में दस अफराद के जख्मी होने की इतला है। अमरीका के खसूसी नुमाइंदा बराए अफगान मफाहमत ज़ुल्मे खलीलज़ाद ने तमाम अफगान फरीकैन पर जोर दिया है कि वो बिला ताखीर जितना जल्द मुमकिन हो सके बैनुल अफगान मुज़ाकरात शुरू करें। ज़ुल्मे खलीलज़ाद का ये बयान बैनुल अफगान मुज़ाकरात के लिए अफगानिस्तान की मुज़ाकराती टीम के खातून रुकन फौजिया कोफी पर हाल ही में होने वाले हमले के बाद सामने आया है।
आबादी के लिहाज से दुनिया के दूसरे बड़े मुल्क भारत में कोरोना वायरस की वबा के नतीजे में हलाकतों की तादाद बढ़कर पचास हजार से तजावज़ कर गई है। वाज़ेह रहे, भारत में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद अब तक दो आशारिया छः मिलियन से ज़्यादा हो चुकी है, जो कोरोना वायरस के मरीजों की मजमूई तादाद के लिहाज से दुनिया में चौथे नंबर पर है। तुर्की की हिमायत याफ्ता लीबिया की कौमी वफाक हुकूमत ने इंकशाफ किया है कि कतर और तुर्की के साथ तय पाए एक सह-फरीकी मुआहिदे में तराबलस की फौजी मदद जारी रखने के अज़म का इआदा किया गया है। लीबी सेक्रेटरी इत्तलाआत ने बताया है कि लीबी फौज के अस्करी तरबियत के लिए हमारे फौजियों को कतर और तुर्की के फौजी मुशीरों के तरफ से रहनुमाई फराहम की जाएगी। बैतुल मुक़द्दस में इसराइली फ़ौज ने एक मुबैना चाकू बरदार हमलावर को गोली मारकर हलाक कर दिया है। चाकू बरदार के हमले में एक इसराइली पुलिस एहलकार ज़ख्मी होने की इत्तला भी है। आलमी मीडिया के मुताबिक बैतुल मुक़द्दस में एक शख्स ने मुबैना तौर पर इसराइली पुलिस अफसर पर चाकू से हमला किया, जिससे वो मामूली ज़ख्मी हुआ। जवाब में इसराइली सिक्योरिटी एहलकारों ने फायरिंग करके हमलावर को मार दिया। फायरिंग से एक फ़लस्तीनी खातून भी ज़ख्मी हो गई है। अक़वाम मुत्तहिदा ने कहा है कि बैनुल अक़वामी सपोर्ट ग्रुप्स को लेबनान बहरान के बढ़ने पर तशवीश है, मगर जब तक लेबनान में हकीकी इस्लाहात नहीं की जाती, उस वक्त तक बैरूत को इमदाद नहीं मिल सकती। लेबनान के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के खसूसी कोआर्डिनेटर जॉन कोबिस ने कहा है कि लेबनान के बैनुल अक़वामी इमदादी ग्रुप को लेबनान के मुक्तदर सियासी क़यादत की तरफ से मुल्क में हकीकी इस्लाहात न करने पर मायूसी का सामना है। अमरीका ने सऊदी अरब पर जोर दिया है कि वो इसराइल से अपने ताल्लुकात बहाल करे। आलमी खबर रसां इदारे ए एफ पी के मुताबिक अमरीकी सदर के दामाद और मुशीर जैरेड कुशनर ने एक ब्रीफिंग के दौरान कहा है कि मुत्तहिदा अरब इमारात की तरह सऊदी अरब भी इसराइल के साथ ताल्लुकात बहाल करे, क्योंकि ये उसके मुफाद में होगा, क्योंकि सऊदी अरब के इस इकदाम से उनका मुश्तरका दुश्मन ईरान कमज़ोर होगा, लिहाजा ये सऊदी दिफा के लिए बेहतर होगा और फ़लस्तीनी अवाम को भी मदद मिलेगी। फिलिपाइन में छः आशारिया सात शिद्दत का ज़लज़ला आया है, जिससे कई घर और बिल्डिंग गिर गई हैं और एक घर के मलबे तले दबकर एक शख्स हलाक हो गया है। ज़लज़ले से बंदरगाह को भी नुकसान पहुंचा है। अमरीकी जियोलॉजिकल सर्वे के मुताबिक ज़लज़ला फिलिपाइन के बैकोल रीजन में आया, जिसकी शिद्दत सैकड़ों किलोमीटर दूर तक महसूस की गई है।
इसी के साथ ही आज की न्यूज़ बुलेटिन का इख्तिताम होता है। अपने मेज़बान हुमेरा Baloch को इजाज़त दीजिए और मज़ीद खबरों के लिए विजिट करते रहें हमारी website Zrumbesh dot com.